काल करेसो आज कर आज करेसो अब पल में पर रहे होएगा बहुरी करेगा कब ये सब बच्चे बच्चे पढ़ते हैं कभीर की शाकी पढ़ा हैं ने तुम लोग और आज तुम्हारे शामने आ गया यह तिरी परन शाकी इसमें कहते हैं कभीर साहिब की जो काम कल करना है आज क्यों नहीं कर लेता है क्यों सुचता है और जो आज करना है उसको अभी क्यों नहीं कर लेता है क्या किसे ने कोई खबर है की कल क्या होगा तु जानता है यह क्यों नहीं कहता है कि जो हमको कल सोना है तो कहें कि हम आजी सो लें गुरुजी इसलिए यह कहते हैं करम पर देखो यह positive thoughts है सकरात्मक चिंतन है रावण भी मरते समय राम से यही कहा है अच्छी बात को हम लोग कल पर टाल देते हैं बूरी बात को हम लोग अभी कर लेते हैं यह दि बूरी बात को हम कल पर टाल दें और अच्छी बात आज ही कर लें तो बहुत बड़ा कल्यान हो जाएगा हमने सोचा था कि स्वर्ग पर जाने के लिए शिड़ी बना देंगे तब देवताओं को हमने गिरवतार किया है देवताओं सब हमारे बस में आएं लेकिन हम उसको हमने कल पर टालते रहा स्वर्ग जाने के शिड़ी नहीं बना से और हमने सोचा कि सब देवताओं को लोगों को सेवा में भेज़ते हैं लेकिन वहाँ कल पर टालते रहा इसलिए राम अच्छी काम को जो है कल पर नहीं टालना चाहिए अब था हम मर रहे हैं कल पर टालते टालते समाप्त हो गया नहीं कर सकते हमें सामर्थ थी इसलिए देखो आपकी जो है चेतना जैसा चाहूँ उसे विकास कर सकते हो आप में चेतन ये शक्ति है जब आप अपनी चेतना ठीक ठीक विकास करेगा परमात्मा के लिए तब आपके अंतह करण से ग्यान और वेरागी का चेतना आएगा और ग्यान वेराग का दो पंक जब में आपे निकल जाएंगे तब उस परमपिता प्रमात्मा के लिए हुआ दोनों पंक अकास में अनंतकास में उड़ जाएंगे जब अनन्तकास में उड़ जाएंगे तब वहाँ जो है आप जो है उस परम्पिता पर मातमा को प्राप्ट कर लेगा काते हैं कि वह प्रारंभ थोड़ा कठिन हो जाता है लेकिन हम उस चेतना में निकल शकते हैं अभी क्यों नहीं सुब काम में हम लोग सोचते हैं कि थोड़ा बुढ़ा हो जाएंगे तब थोड़ा और हो जाएंगे तब है न जी सोचता है राके से आज नहीं कल कल नहीं परसो परसो नहीं करसो यह सोचते हैं सुब काम के लिए अशूब काम के लिए नहीं सोचते हैं कमाल भाई ते निकल गए सुकदेव जी भी निकल गए निकल गए सुकदेव जी भी जनम लिए चले गए और यही काहनी गुरु जी कि हैं सुन रहा था मुलाला सुर्दीन उसको भी अच्छा लगा एक बैंक का मनेजर भी सुन रहा था उसको भी अच्छा लगा कि बड़ी बात है कल करेश वाज करेश लिए और हमारे अधिकारी यतने बारगें किरमचारी जिसको कल अगाउंट पूरा करना है आज पूरा करके चला जाये अगाउट सब अजिट हमारे हो जाएगा उसलिये वह अभी अपने भाइंक में लिख दिया烏ष सकता का फू recreation का आज चर इसो आज करे आज परे लेच्डर में पर रहे होएगा वहर करेगा क्या लिक दिया उदिकार भोरम भी अपने गार जाकर त legitimate bullshit सबस्दिल कर Mommy अब खुब जगड़ा करने लगा कि बैंक साहिप मनेजर आपसे हमरा मित्रता था आपका देखा था कि हम लिख दिये तक गजब हो गया हमारे घर नोकर जो है रहता था पढ़ता था इस बात को वह जो है पत्नी से बात किया कल करेशो आज आज करेशो तक क्यों हम लोकल भाग पर भाग जाए तो क्या हो गया तो बैंक में जो कैसियर था और एक और लड़की रहती थी बगल में असिस्टेंट वे दोनों पूरा कैसे लेकर भाग गया सा कहा कि कल क्यों भागे जब आगना है ता जी भाग जा हमारे यह यह तो हो रहा है देखो यह जो है हम लोग इसलिए यह यह कही सब्द का अर्थ अलग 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 लगता है कमाल जी ने अर्थ लगा लिया कि कभी से आज तक कमाल की बात हो गया सिक आए वह चल दिया और शुकदेव जी भी नगा लिये मुलनाना से दिन भी लगा दिया कल करे सो आज करा आज करे सो तो का अस्मरन मा आत्र से भाव शागर जो है पार कर जाते हो एदि गुरू नहीं किया है तब तुम इस शागर से पार नहीं लगते हो कबीर शाहिब कहते है हरी सु मेरे बार है गुरू सु मेरे बार एदि तुम मैं हरी का समर्ण कर रहा है तो तुम क्यों यह सुमचेगा कि मैं इस भाव आपकर से पार करने के टेक्निक बता देगा और शाथ ही एक बेड़ा लाएगा उस बेड़ा पर बैठा करके आपको पार कर देगा इसलिए कहते हैं कि यात्रा हरी से प्रारंभ होती है लेकिन यात्रा का अंत होता है गुरू तक जाकर यावाद समझो इसलिए कबिर शाथ कहते हैं यहाँ पर आकि एक गुरू के नाम बिना जम मारेंगे रोल एदि एक गुरू का नाम नहीं लिया है तो जम मारेगा लखेद लखेद करके पीछा करके मारेगा चाहें लाग तुम्हारा समरी शूंदर हो आसरम बना लिया हो चाहें बहुत बड़ा घर बना लिया हो जो भी करते हो जैसी है समझो कि तब बिमार पढ़ता है तब डाक्टर खोजता है उसी तरह से जब आप दुनिया से फ्रस्टेट हो जाता है निरास हो जाता है पूरे दुनिया में अंधकार ही अंधकार दिखाई पड़ता है जब पूरी दुनिया में कोई नहीं अपना दिखाई पड़ता है तब गुरु की खोज करता है और वह गुरु जो है वह बिधी देता है जो तुम्हारा सरवश्च जो है परमात्मा मिल जाता है गुरू यह टेकनिक बताकर आपको परमात्मा से मिला देता है यही करता है गुरू के पास जो है बैठने मात्र से तुम में पात्रता आ जाती है पात्रता जब वह परमात्मा बरसता है प्रमात्मा तो निरंतर भरसता रहता है, लेकिन अपात्र हो तुम पानी नहीं टिकता है, और काचे बासन टिके न नीर, काचे बासन में निर नहीं टिकता है, जब तुम पक जाते हो, गुरु की पात्रता आ जाती है, तुम परशा होती है, वह निरजहर पानी आप में टिक जाता है, पवित्य पानि टिक जाता है वही पानि ही आपको प्रमात्मा से का आसरिबाथ समझो और वह आसर बाद ही आपको जीवन मरनसे मुक्त कर देता है कहते हैं तुम्हारी सची स्रधा जम के प्रहार से बचाती है और देखो अब हम जो हम स्वामी आत्मा दास जी के बारे में बता रहे थे कल आज भी कहेंगे जब उनका वह असाथ भीमारी हो गई और बिजनिस जैस अच्तानंद हो गया न कौन-कौन बिजनिस कराये थे एक पहले नोकरी, दूसरी बैदगिरी, तीसरी फिर मास्टरी अपने घर पर, तिन चवु था घोड़े कवेपार, और पचवा फिर दूसरे बार घोड़े कवेपार पांच में पुरी फैदा हुई इसलिए प्रमात्मा जी दर ले जाना चाहता है, उदर ले जाता है आप लोग क्यों प्रमात्मा से या इसलिए उस जोड़ दिये अपने को